नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम एक ऐसी हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे, जैसे कि छाती में बलगम जमा हो जाता है और ये जो बलगम जमा हो गया है उसके कारण काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें का सामना आपको करना पड़ता है। जैसे कि पहली दिक्कत या फिर पहली प्रॉब्लम हम देखें तो सांस फूलने जैसा महसूस होना, ब्रीथिंग करने में डिफ़िकल्टी होती है। फिर दूसरी हम समस्या देखें तो नाक से ब्रीथिंग करने में काफ़ी ज़्यादा आपको प्रॉब्लम होती है। फिर तीसरी समस्या हम देखें तो नाक से जो है वो पानी आने लगता है। उसके बाद बिना जुकाम के नाक जो है वो बंद हो जाती है। आपको जो गला है वो बार बार साफ करना पड़ता है, कफिंग होने लगती है और वो जो कफिंग होती है, जो खांसी आती है, उसके साथ जो है वो बलगम आने लगता है कि जिसको हम गीली खांसी कहते हैं। तो ये जो बलगम है उसको निकालने वाली बहुत ही अच्छी बेस्ट गोली के बारे में हम आज के वीडियो लेक्चर के अंदर स्टडी करने वाले हैं। तो सीखते हैं आज के वीडियो लेक्चर में डिटेल में Pulmoclear tablet के बारे में। तो ये Pulmoclear tablet की ये जो सभी डिटेल चैप्टर्स है उसकी हम स्टडी करेंगे और जानेंगे कि किस तरह से ये मेडिकेशन को लेना होता है। तो सबसे पहले उसका ड्रग क्लास समझे तो म्यूकोलाइटिक कैटेगरी की ये ड्रग है कि जिसको हम म्यूकोलाइटिक एजेंट्स भी कहते हैं। पल्मोक्लियर जो है उसका ब्रांड नेम हो गया और उसके अंदर दो दवाइयों का कॉम्बिनेशन है, एक है एसिब्रोफाइलिन और दूसरा है एसिटाइल सिस्टीन और ये टैबलेट फॉर्म में अवेलेबल है। तो कंपोजिशंस की हम बात करें तो एसिब्रोफाइलिन उसके अंदर 100 मिलीग्राम जितना है और एसिटाइल सिस्टीन जो है वो 600 मिलीग्राम जितना ये एक टैबलेट के अंदर अवेलेबल है। तो टोटल हम मेडिकेशन की बात करें तो 700 मिलीग्राम जितनी मेडिकेशन ये एक टैबलेट के अंदर अवेलेबल है। आगे जानते हैं उसके बारे में कि कौन उसको बनाता है, मैन्युफैक्चर कौन है। तो Forts India laboratories private limited उसके मैन्युफैक्चर है और उसकी जो मेन हेड ऑफिस जो है वो न्यूयॉर्क में है। और ये जो फार्मास्यूटिकल कंपनी है वो अलग अलग प्रोडक्ट डिज़ाइन करती है हेल्थ केयर रिलेटेड। तो अब यूज़ की बात करें तो पल्मोक्लियर जो है वो उसके नाम की तरह पल्मो यानी कि हमारा एयरवे, जो हमारे लंग्स के अंदर जिस तरह से जिस रूट से हवा जो एयर पास होती है वो हमारा पल्मोनरी रूट हो गया। तो पल्मोनरी रूट को क्लियर करने का काम करती है, यानी कि उसके अंदर कहीं भी किसी भी तरह से कोई बलगम जमा हुआ है तो वो बलगम को निकाल के आपको काफ़ी ज़्यादा जो है वो राहत देती है, जिसके कारण इसका जो ब्रांड नेम है वो पल्मोक्लियर इस तरह से लिखा गया है। तो पल्मोनरी जो रूट है हमारा जो लंग्स का है, रेस्पिरेटरी ट्रैक है, उसको क्लियर करने का ये काम करती है। और ये जो प्रॉब्लम सॉल्व करती है, जैसे कि ब्रोंकाइटिस में ये समस्या होती है, जो हमारा एयरवे होता है, विंड पाइप वगैरह होती है, वहाँ पे सूजन आ जाती है, तो उसको ठीक करने में ये मेडिकेशन आपको हेल्प करता है। फिर जो सिस्टिक फाइब्रोसिस की समस्या होती है उसमें भी हेल्प करता है। शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ यानी कि सांस लेने में जो दिक्कत होती है, कठिनाई होती है, उसके अलावा जो ब्रोंकोस्पाज्म की कंडीशन है, फिर अस्थमेटिक जो लंग्स है या फिर क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज है, तो ये जो हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक से जुड़ी ऐसी समस्या कि जिसके अंदर वहाँ पे बलगम जमा हो जाता है, तो वो बलगम को क्लियर करने के लिए, वहाँ से निकालने के लिए Pulmoclear tablet जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। तो जैसे हम यहाँ पे सीख रहे हैं बीमारी के बारे में, उसके उपचार के बारे में, तो ऐसे ही बहुत सारी बीमारियों के बारे में आपको सीखना अच्छा लगता है, उनके उपचार के बारे में सीखना अच्छा लगता है, तो आप ये जो हमारी बुक है डिसीज एंड ट्रीटमेंट बुक, उसको ज़रूर से ऑर्डर कर सकते हैं। तो बुक का अब लेटेस्ट थर्ड एडिशन भी अवेलेबल है, तो बुक को ऑर्डर करने के लिए आप हमें यहाँ पे दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं, तो आपके एड्रेस पे हम जो बुक है वो डिलीवर करेंगे। अब समझते हैं उसके लेबल के बारे में। तो लेबल मैंने ऑलरेडी आपको पहले शॉर्ट में भी समझाया, तो अब डिटेल में समझते हैं। तो टैबलेट का टाइप देख लेते हैं। फिल्म कोटेड और बायलेयर टैबलेट है। बायलेयर इसलिए है because उसके अंदर दो दवाइयाँ हैं, एक है एसिब्रोफाइलिन है और दूसरा एसिटाइल सिस्टीन उसके अंदर प्रेजेंट है। कलर की बात करें तो क्यूनोलाइन येलो कलर उसके अंदर ऐड किया गया है। फिल्म कोटेड और बायलेयर टैबलेट है। फिर उसको स्टोर करना है आपको कूल एंड ड्राई प्लेस पे, और जो लाइट है उसको लाइट से उसको प्रोटेक्ट करना है। फिर प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड ड्रग रहेगी, तो प्रॉपर रजिस्टर मेडिकल प्रैक्टिशनर के प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसको लेना चाहिए और बेचना भी चाहिए। तो स्पेशली फार्मासिस्ट उसको रजिस्टर फार्मासिस्ट जो होते हैं वो प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही इसका जो है वो सेलिंग करते हैं और प्रॉपर डॉक्टर की एडवाइस के साथ ही ये मेडिकेशन को जो है वो लेनी होती है। स्ट्रिप पैकिंग में ये अवेलेबल है और एक स्ट्रिप के अंदर 15 टैबलेट्स जो है वो पेशेंट को मिल जाती है। वर्किंग की बात करें तो ये मेडिकेशन काम कैसे करती है, तो ये medicine फेफड़ों में जमा हुआ बलगम को पतला करके छूटा कर देती है। मतलब कि ये जो देखिए कि आपका ये जो बलगम है वो आपके फेफड़ों में जमा हुआ है, तो ये बलगम को पतला कर देगी कि जिससे ये बलगम जो है वो वहाँ से निकल जाएगा और ये जो आपका पल्मोनरी रूट है वो क्लियर हो जाएगा। इसलिए इसका नाम भी पड़ा है Pulmoclear tablet. तो जिससे बलगम धीरे धीरे पतला होना होता जाएगा और हमारे शरीर से खांसी के द्वारा बाहर निकल जाता है। तो ये हो गया ये टैबलेट का वर्किंग। डोज भी समझ लेते हैं।
तो एक या दो टैबलेट पर डे के हिसाब से उसको प्रिस्क्राइब की जाती है, डिपेंड ऑन पेशेंट की कंडीशन क्या है। आ, कुछ पेशेंट को दिन में एक बार प्रिस्क्राइब की जाती है कि जिनकी कंडीशन काफ़ी माइनर जैसी है और जिनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत है उनको दिन में दो टैबलेट भी प्रिस्क्राइब की जाती है। बट ध्यान रखना होता है कि पेशेंट की एज क्या है, बॉडी वेट क्या है और डिसीज़ की कंडीशन कितनी सीवियर है, उसके अकॉर्डिंग टू डोज जो है वो प्रिस्क्राइब किया जाता है। बट ध्यान ये रखें कि दो से ज़्यादा टैबलेट कभी भी इसकी प्रिस्क्राइब ना करें। प्राइस की हम बात करें तो अराउंड टू एटी थ्री रुपीज़ है उसकी, तो एक टैबलेट की प्राइस हो गई अराउंड नाइनटीन रुपीज़। फिर उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हम समझ लेते हैं कि अगर कोई पेशेंट उसको यूज़ करता है तो उसको ड्राउसीनेस हो सकती है, मतलब कि जैसे उबासी आना, नींद आना, सर भारी रह सकता है, सीने में जलन हो सकती है, हार्टबर्न जैसा, कि जिसके कारण इसके साथ कॉम्बिनेशन में कई बार ऐसे दवाएं दी जाती है कि जो एसिडिटी को कम करे, सीने में जलन कम करने वाली दवाइयाँ दी जाती है। स्किन पे रैशेज हो सकते हैं, hives, itching, cool and moist skin की अगर आपको ये मेडिकेशन सूट नहीं करती तो ऐसे कुछ एलर्जिक रिएक्शंस जो है वो बॉडी पे हो सकती है। तो अगर कुछ ऐसे साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप हो रहती है कि टैबलेट लेने के बाद काफ़ी ज़्यादा स्किन पर रैशेज हो रहे हैं, हाइव्स बन रहे हैं, उचिंग आ रही है, तो टैबलेट को लेना तुरंत बंद कर देना चाहिए। फिर कुछ ऐसी माइनर साइड इफेक्ट जैसे कि डायरिया हो सकता है, पेट में दर्द, नोजिया, वॉमिटिंग, नाक से पानी आना, डिजीनेस जैसे कुछ माइनर साइड इफेक्ट्स भी हो सकती है। वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशन समझे तो कौन से कंडीशन में उसको यूज़ ना करें। तो किसी को वायरल इन्फेक्शन है तो वायरल इन्फेक्शन में ये medicine ना दे, because ये स्पेशली ऐसी मेडिकेशन है कि जो ना ही एंटीबायोटिक है ना ही एंटीवायरल है, सिर्फ और सिर्फ ये जो मेडिकेशन है वो यूज़ होती है ऐसे हेल्थ कंडीशंस जैसे कि जिसके अंदर आपका छाती में बलगम जमा हो गया है। फिर ओवर एक्टिव थायराइड ग्लैंड है, जैसे कि यहाँ पे हम ये डायग्राम में देख रहे हैं कि ये ग्लैंड यहाँ पे नॉर्मल है और यहाँ पे जो है वो गोइटर सा बन गया है, मतलब कि ग्लैंड जो है वो ओवर एक्टिव है कि जिसको हम हाइपर थायराइडिज्म कहते हैं। तो ऐसे कंडीशन में उसको प्रिस्क्राइब ना करें। किसी को हाइपरटेंशन है यानी कि हाई ब्लड प्रेशर का पेशेंट है, अल्सर है स्टमक के अंदर या फिर इंटेस्टाइन्स के अंदर, वो पेशेंट्स को भी ये प्रिस्क्राइब ना करें। फिर फीट्स जो आते हैं जिनको सीजर्स का प्रॉब्लम रहता है, एपिलेप्सी, कन्वल्सन्स जिनको आते हैं उनको, और कोई एलर्जिक कंडीशन है ये टैबलेट के कोई कंटेंट की, कि जैसे हमने लेबल देखा कि लेबल के अंदर जो उसका कंटेंट है इसके अंदर से कोई भी इंग्रेडिएंट की एलर्जी है तो भी ये Pulmoclear को यूज़ ना करें। तो फिर से मैं रिमाइंडर देना चाहूँगा कि ऐसे ही डिटेल में सीखना है बीमारियों के बारे में, उपचार के बारे में, तो बुक को ज़रूर से PURCHASE कर सकते हैं। बुक PURCHASE करने के लिए यहाँ पे दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं।
कुछ और वार्निंग्स हम देखें तो जैसे मैंने अभी आपको समझाया वैसे ही है कि इंग्रेडिएंट्स की एलर्जी है, pregnancy and breast feeding condition है तो आप यूज़ ना करें, और क्रोनिक अल्कोहलिज्म के पेशेंट है तो उनको भी ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब नहीं करते। प्रेगनेंसी कैटेगरी की हम बात करें तो प्रेगनेंसी में यूज़ नहीं होती और गायनेकोलॉजिस्ट की ज़रूर से एडवाइस लेनी चाहिए कि अगर कोई भी बलगम रिलेटेड सिम्टम्स है तो गायनेकोलॉजिस्ट और उसके बाद एक अच्छे फिजिशियन एमडी डॉक्टर के कंसल्टेशन के बाद ही ये मेडिकेशन जो है वो प्रेगनेंसी में यूज़ होती है। ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस की बात करें तो काफ़ी सारी दवाइयों के साथ ये इंटरेक्शंस करती है। तो यहाँ पे आप ये लिस्ट वन देख रहे हैं, तो इन सभी दवाइयों के साथ ये इंटरेक्शंस करती है। आप वीडियो को पॉज करके ये देख सकते हैं। फिर ये सेकंड लिस्ट है यहाँ पे, तो ये दवाइयों के साथ भी ये ड्रग ड्रग इंटरेक्शन करती है। और तीसरा लिस्ट हम देखें तो ये सभी जो दवाइयाँ हैं उसके साथ भी ये ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस करती है। तो जो एसिडिटी के लिए जो सिमेटिडिन आती है उसके साथ ड्रग ड्रग इंटरेक्शन करती है, तो इसकी जो साइड इफेक्ट है हार्ट बर्न, तो उसके लिए एसिडिटी की ये जो सिमेटिडिन है, रेनिटिडिन है, वैसे दवाइयाँ प्रिस्क्राइब नहीं की जाती, पर कई बार ओमिप्राजोल है, रेबिप्राजोल है, वैसी दवाइयाँ प्रिस्क्राइब की जा सकती है। तो अगर आपको मेरा ये वाला वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ पे क्लिक करके मेरा ये वीडियो भी देखें और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। So good luck and all the best.